चलिए सुरुवात करते हैं आज की निउस्पेपर की मैं कल का निउस्पेपर डिसकस नहीं कर पाया था कल मुझे कुछ काम आ गया था तो इसी चक्कर मुझे गाव आना पड़ा इसी के चलते चलते मैं निउस्पेपर कल का नहीं बना पाया था सबसे पहले मैं आज का बनाऊंगा इसके बाद पिछले वाले दिन का भी मैं अपलोड कर दूँगा तो सुरुआत हम करेंगे आज की नियूस पेपर की P.I.B. में तो कोई खास नियूस नहीं आई है इसलिए आज हम P.I.B. की नियूस को डिसकस नहीं करने वाले सीधे दाहिंदू की ही मैं मैं खबरों को उठाएंगे तो पहली खबर हम देखने वाले हैं कोरोना की सेकंड वेव से रिलेटेड सेकंड वेव टू सा पीन्यूरी इस्टडी में ऐसी बात सामने आ दिये ठीक है पीन्यूरी यहां वर्ड आया है जिसका मतलब होता है एक्स्ट्रीम पावर्टी गरीब से भी खराब कंडिशन एक्तम बद्तर हालत कह सकते हैं जिसको तंग हाली वाला जीवन ऐसा स्टडी में सामने आया तो चौदा राज्यों में यह सर्वे किया गया था 6500 लोग इसमें सामिल हुए थे तो वही बात बताएं जाती है कि जो की सेकंड वेव जो आई थी उस ताइम में नैशनल लेवल का लॉगडाउन नहीं लगा था राज्यों ने अपने अपने हिसाब से लॉगडाउन लगाए थे ठीक है तो तो डूरिंग दा फरस्ट तो जैसा कि फरस्ट में हुआ था वैसा नहीं लगाया गया बता जारा फैल टू significantly elevate economic distress लेकिन इसके अलावा भी जो economic distress थाना वो कम नहीं हो पाया सेकेंड वाले में पूरा lockdown नहीं लगाने के बावजूर इसके अलावा ना तो hunger कम हुआ ठीक है और नहीं गरीवी सर्वे बताता है hunger was too was commissioned by the right to food campaign and the center for equity studies during December 2021 and January 2022 to evaluate economic distress following the second wave तो जब कोरोना की second wave आई उस time में economic distress था पैसों की जो लोगों कमी जा रही थी उसका अध्यन करने के लिए ये रिपोर्ट सामने आई ठीक है hunger was too जिसको कमीशन किया गया था right to food campaign और Center for equity studies के द्वारा बताया जा रहा है तो औरनाइजेशन कंड़क्टेट hunger was first from October से लेकर के दिसंबर in 2020 to measure the fallout of first wave first wave के चलते चलते क्या क्या problem लोगों ने face की है उसको hunger was first ने बताया था इसको October से लेकर के दिसंबर 2020 तक आकड़े इसके बताते हैं बताया जा रहा है as much as 66% of the respondent of the second service said their income had degrees 66% लोग ऐसे हैं जिनका कहना है कि हमारी कमाई जो है घड़ गई है from the pre pandemic level कोरोना जब से आया था उसके पहले हम जाड़ा कमाते थे आज समसो की जगह पचास कमा रहा है दिस प्रपोर्शन वास लाजर एमंग अर्बन हाउसोल्ड सहर सहरी लोगों की बात करें तो वो तो अनुपाद और भी ज़्यादा families earning less than 3000 एमंध एंड मुस्लिम हाउसोल्ड बताया जा रहा है कि परिवार जो है 3000 रुपईया से भी महीना कम कमा रहा है इसमें मुस्लिम हाउसोल्ड की सामिल है नेक्स न्यूस हम देखने वाले हैं ED से रिलेटट न्यूस आप देखिए महराश्ट की गवर्मेंट में केविनेट मंत्री और NCP के लीडर है नवाब मलिक बुद्वार के दिन इनको गिरफतार किया गया है जिसके बाद कोस्टन उटने सामिल हो गए है कि उनकी गिरफतारी के आखिर वज़ा क्या है दरसल स्टेट गवर्मेंट में जो मिनिस्टर है मलिक इन पर मनी लॉंडरिंग के केस लगाए गये है और आतंकवाद के लिए इ जमीन की जो डील रही थी उससे यह जुड़े हैं एडी अंडर वर्ल्ड से संबंधिन मनी लॉंडरिंग मामले की जाच कर रहा है ठीक है एडी ने हाल में अंडर वर्ल्ड के खिलाप की इस दर्च कर कई ठीकानों पर शाबे मारी भी करी है इस सिलसिले में कुछ हबते पहल कुछ अहम सबूतं से जानकारी मिली है कि महराश सरकार में मंत्री नवाब मलिक और दाहुद इब्राहिम के सहयोगियों को बीच लेंदेन हुआ था इससे पहले जाच एजनसी की टीम ने एंसीपी नेता और स्टेट गवर्मेंट में मंत्री मंत्री नवाब मलिक से पुस्त के साल नवंबर में मनी लांट्रिंग के एक अन्य कथित मामले में हिरासत में लिया गया था और फिर उनको जेल में डाल दिया गया था इडी के बारे में बहुत ही बेसिक जानकारी हम देख रहे हैं इडी का फुल फार्म होता है डारेक्ट ट्रेड इंफोर्समेंट और इडी का फुल फॉर्म यह हम देख चुके हिंदी में बोलेंगे तो प्रवरतन निदेशाला जिसको कहते हैं इडी एक प्रकार की खुपिया जाच अजनसी होती है जो कि हमारे देश में वित्ती संबंदी अपराधियों पर नजर रखती है मनी लॉंडरिंग मामले की जाच करती है और व्यक्ति की आयसेधिक संपत्ति की जाच और पूछताज कर सकती है दरसल इडी एक तरह की जाच अजनसी होती है जो कि भारत सरकार के वित्तमंत्राला के राजस विभाग के आधीन काम करती है मुख्य रूप से एडी मतलब की डारेक्ट ट्रेट इनफोर्समेंट का काम भारत और विदेशों में पैसे से जोड़े काम पर नजर रखना होता है ठीक है प्रवरतान अधिगारी के बारे में बात बताई जाती है एडी के अंदर जो भी अधिकारी काम करते हैं ना उनका सिलेक्षन IAS IPS रेंग के अधार पर होता किसी भी आर्थिक उथल पुथल की स्थिती में एडी की जिम्मेदारी है कि वो सही तरह से उस मामले की जाच करेगी आर्थिक रूप से कानून लागू करने की पावर भी एडी के पास रहती है इस्तापने की बात करें तो 1 मई 1956 को हुई थी और वर्तमान में एडी फेरा 1973 और फेमा 1999 के अंतरगत काम करती है यह दो कानून लाए गए थे ठीक है तो इन कानूनों के अंतरगत भी एडी को काम करना पड़ता है कि एडी के मुख्य पांच मुख्याल हैं इसकी सूची यहां पर बताए गई है मुंबई चंडीगड चैन्नेई कलगत्ता और दिल्ली ठीक है देखी भारत सरकार ने इडी को विदेशी मुद्रा अधिनियम के अंतरगत लंगन से निपटने की पुरी छूट दे दिये इसके अवलावा गवर्मेंट भारत इडी को कुछ और अधिकार दिये गए हैं प्रमुक काम हैं जैसे की लेंदेन से संबन्दित और फॉरेन एक्सेंस से जुड़े मामलों की जांच करना एडी का काम देनली होता है एडी द्वारा पूश्ताज करने पर व्यक्ति की लेंदेन की जांच होगी सबसे पहले इसके अलावा अगर आप विदेश में किसी प्रकार की संपत्ति खरीदते हैं तो इसकी जानकारी भी ईडी आपसे मांग सकता अगर आप किसी से भारी मातरम विदेशी मुद्र लेकर अपने पास रख रहे हैं तब भी ईडी आप के पास फूश्ताज कर सकता इसके लावा अगर किसी न विदेशी मुद्रा का अधिक विपार करना चालू कर दिया जिसकी उसे अनुमती नहीं मिली है तो उस संबन में भी E.D. आपकी चांच करें इसके लावा E.D. के पास फेमा उलंगन के तहट दोसी पाए गए लोगों के संपत्ती जब करने का अधिकार भी होता है इसके लावा बताया जा रहा है E.D. देश या विदेश में किसी तरह से संपत्ती द्वारा होने वाली धोका दड़ी से भी बचाता है और दोस्यों पर उचितकारवाई करता है यही कारण है कि भारत सरकार ने वित्तिय मंत्राल है और राजस विभाग के थायत प्रवड़ता निदेशाला को उच्च और महत्पूर्डिस्थान दिया है मतलब हम CBI और ED दोनों के परिपेक्ष में देखें तो भारत सरकार राजसरकार की सहमती से राज में मामले की जांच का आदेश CBI को देती Central Government State Government की सहमती से CBI को जांच का आदेश दीती हलाकि सर्वोच नियाल है और उच्च नियाल है राज की सहमती के बिना भी किसी राज में अपराधिक मामलों की जांच के आदेश CBI को दे सकते मतलब इसके जरूरी नहीं है कि फिर State Government की अनुमती लेना ही पड़ेगा अब जो नेक्स नियूस हम देख रहे हैं वो बताती है इंडिया रसिया यूक्रेन के रिलेशन को लेकर के यहां पर रसिया की तरफ से कुछ बात हैं कहीं गई है कि इंडिया का जो स्टेंड है वो ब किसी एक पक्ष के तरफ जुका हुआ नहीं है ना तो यूक्रेन की तरफ ना तो वो यूरोपियन यूनियन की बात मान रहा है कि आप जो है यूक्रेन का सपोर्ट करिए या फिर अमेरिका का सपोर्ट करिए हमें रूस का मत करिए तो इंडिया ने दोनों की तरफ से एक बै यूएस सेंक्सन्स ओवर यूक्रेयन वुड नॉट स्टॉप S-400 डिलिवरी ऐसा राजदूद का कहना है और यूएस के जो सेंक्सन है न वो S-400 मिसाइल की डिलिवरी को रोक नहीं सकते हैं ऐसा इन्वाइड की तरब से कहा जाता है राजदूद की तरब से यूक्रेयन सोलजर्स मुविंग ऑन दा बॉर्डर विद दा इस्टन यूक्रेयन सीटी ऑप लुहांस्क ओन वेड्नस दे तो यह यूक्रेयन के सैनिक है जो की बॉर्डर में मूव कर रहे हैं वैलकुमिंग इंडियास इंडिपेंडेंट स्टैंड एड दा यूएन सीक्यूर इसके अलावा अधर डिफेंस इक्रिप्मेंट इंडिया है पर्चेश प्रॉम रसिया ना केवल एस पॉर हंडर मिसाइल बलकी अधर भी जो डिफेंस के एक्विप्मेंट है वो उनकी डिलेवरी इससे प्रभावित नहीं होने वाली एक बार यहां पर यह बताई गई है कि रसिया रसिया जो मूब करना है इस्टरन यूक्रेयन में वो बात यहां पर बताई जाती है इसके अलावा ही इस्ट्रेस्ट देट अन्गोइंग विजिट बाई पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान टु मॉस्को पूट इन नो वे अफेक्ट इंडिया रसिया टा इन पार्ट इट प्रेजेंट ठीक है इसका मतलब होता है कि यदि रसिया के सांथ में हमारे पाकिस्तान के सांथ में यदि हमारी दोस्ति बढ़ भी रही है इससे बी इंडिया के सांथिका गलत प्रभाव नहीं बढ़ने इसका मतलब यह है यदि पाकिस्तान जाकर के रसिया से कह रहा है कि आप विवास सुल्जा दो तो रसिया कहता है कि यह जो है बाइलेटरल डिस्प्यूट है यहां पर बात बताई जाती है कि एक एरिया है जहां पर रसिया बोलने वाले लोग जाता है ठीक है तो उसको रिकर्गनीशन प्रोवाइट कर दिया रसिया नहीं ठीक है एड़े आफटर रसियन प्रेजिटेंट वाल्दिम्र पुतिन एनांस्ट रिकोगनीशन ऑफ इस्टन युक्रेणियन इन क्लेवस ऑप डॉन्टेस्क एंड लुहांस्क दो जगह की नामें आपर मिश्टर बावु सिंग यह चार्ज है किसके यह हैं यहां के पॉलिटिक्स के लीडर एड़ रसियन इंबेशी सेट आउट रसियन पोजिशन बिहाइंड दमूव दैट हैस इसपार आउट्रेज वल्डवाइट एंड अट्रेक्टेट प्यूनिटिव फाइन सेक्शन यूरोपियन यूनियन यूके जपान और आस्ट्रिलिया पूरे लोग एक साथ आ गए हैं राजस्थान की बात करने तो ओल्ड पैंशन इसकीम बैकिन राजस्थान बात बताई जाती है प्रिजेंटिंग एफ पॉपुलिस्ट बजट अहीड ऑफ 2023 असेंबली पोल राजस् कर एक जनवरी 2004 तो पुरानी जो पैंशन की स्कीम उसको हम रेस्टोर करेंगे ऐसा राजस्थान की गवर्मेंट की तरफ से कहा जाता है नेक्स नीव छोटी सी आई है 100 परसेंट डिजिटल डिलेवरी ऑफ सर्विसेज बिफोर 15 अगस्त ठीक है दिल्ली गवर्मेंट्स गोल ऑफ 100 परसेंट डिलेवरी ऑफ सर्विस्ट विल बी कम्प्लिटेट वेल बिफोर देडलाइन ऑफ 15 अगस्त इस यर लुटियंट गव वाली है सर्विस सेक्टर की नेक्स नीव जो हम देखने वाले हैं वो लोगपाल और लोग आयुक्त को लेकर के थी तो लोगपाल और लोग आयुक्त अधिनियम 2013 के लिए लोगपाल रहेगा और स्टेट के लिए लोग आयुक्त रहेगा इस इंस्ट्यूशन की विवस्था करी हैं तो यह जो दोनों संस्थाएं हैं ना बिना किसी संविधानिक दर्जे वाले वैधानिक निकाये हैं ठीक है यह ओंबूड्समेन का काम करते हैं और कुछ निस्चित स्रेणी के सरकारी अधिकारियों के विरुद लगे प्रष्टचार के आरोपों की जाच करते हैं जैसे कि यदि मैं गौवर्मेंट ऑफिसर हूँ तो मान के चलिए आप एक्जामपल की तौर में बात करता हूँ आप आराई पटवारी के पास सिमांकन करवाने के ल रहेंगे चक्कर लगाते रहेंगे फिर कहिंगे कि इतना रुपया दे दो थो है तो अपना खुद का काम भी नहीं करना है गवर्मेंट आपको सेलरी तो दे ही रही है लेकिन आपको काम करना है तो उसके लिए लोगों से पैसा लेना यही चीज आ जाती ही ब्रश्टचारी के अंतर तो ऐसे लोगों की जाच कौन करता है लोगपाल और लोकायुक्त तो हमें जरूरत क्यों पड़ी लोगपाल और लो बाधा डालता है ब्रश्टचार इस समस्य की जड़ा अधिकतर ब्रश्टचार निरोधी सस्थाएं पूरी तरह से फिरी नहीं है यहां तक कि सर्वोच न्याला नैभी CBI को अपने पिंजरे का तोता कह दिया है और अपने मालिक की आवाज बता है आप सोच सकते हैं जब CBI जाई ऐसा है तो भष्टचार के खतम हो सकता है इनमें से कई एजन्सी नाम मादर सकृति वाले केवन परामर्सी की तरह हैं कि हम सलाह दे दे रहे हैं आपको कि ऐसा से ऐसा हरो केवल परामर्स है तो के उससे मानना ज़रूरी नहीं रहता है इसके एलावा आ और्णिक पार कभी समापना होने वाले बिष्टचार के खत्रे को एक समधान प्रस्टूत किया है। तो हिस्ट्री की बात यहां पर करी जाती है लोकपाल, जिसको हम ओब्ड्समेन संस्था कहते हैं। तो ओब्समेन संस्था की अधिकारिक सुर्वात हुई थी 1809 में स्वीडन में हुई और हमरे यहां 2013 में हुई हम कितने पीछे हैं। बीसवी सताब्दी में एक संस्था की रूप में ओम्ड्समेन का विकास हुआ और यह द्विती विश्विद के बाद तेजी से आगे बढ़ा था। 1962 में न्यूजिलेंड और नार्वे ने यह प्रडाली अपना ली थी और ओवुट्समेन के विचार का प्रचार करने में यह बहत अहम से भूबा था। 1967 में एक वर्स 961 के वाट रिपोर्ट किसी पारिश पर ग्रेट विटेन ने ओम्ड्समेन सस्था को अपनाया और लोकतांत्रिक विश्व में इससे अपनाने वाला पहला बड़ा देश बन गया था। फिर गुयाना प्रथम विकास सिल देश था जिसने 1966 में ओम्बूड्समेन का विचार अपनाया इसके बाद लोग सामने आये जैसी कि मौरिशस, सिंगपूर, मलीसिया और भारत भी इसमें सामिल हो गया। कहा जा रहा है कि भारत में संवेधानिक ओम्बूड्समेन का विचार सबसे पहले 1960 में उठाया था। कानुन मंत्री थे असुक कुमार सैन संसद में ये बात इन्हों ने उठाई थी। लोगपाल और लोकायुत सब प्रख्यात विडिवेत्ता डाक्टर एलम सिंगवी ने पेस किया था ये फिलिम्स के हिसाब से काफी इंपोर्टेंट हो जाता है। तो 1966 में पहले प्रसासनिक सुधार आयोग ने गवर्मेंट अधिकारियों संसस सदस दीस में सामिल थी कि विरुस सरका सिकायतों को देखने के लिए केंदी और राजिस्तर पर दूस्वतंत्र प्राधिकारियों की स्थापना की सिफारिस करी थी। फिर 68 में लोकसभा में लोकपाल विद्यक पारित हो गया लेकिन लोकसभा के विक्टन के साथ ही ये कालातीत हो गया इसके बाद से ये लोकसभा में कई बार कालातीत हुआ था। फिर 2011 तक विद्यक पारित करने के लिए आठ प्रयास हो चुके लेकिन सब फैल। 2002 में एमेन वेंकट चले है कि अध्यक्ष्टा में संबिधान की कारपडाली की समिक्षा के लिए गठिद आयोग ने लोकपाल और लोकायुक्त की नियुक्ति की सिफारिस करते हुए प्रधान मंत्री को इसके दायरे से बाहर रखने की बात कई थी कि प्रधान मंत्री की जा पारिस करी की लोकपाल कपत जल्द से जल्द आना चाहिए 2011 में प्रडव मुखर जी की अध्यक्ष्टा में मंत्रियों का एक समूब भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने के लिए सुझाव देने और लोकपाल विधयक के प्रस्ताव का परिक्षड करने के लिए गठित किया फिर अन्ना हजारे की लीडर्शिप में भ्रष्टाचार के विरुद भारत आंदौलन ने केंद्र में ततकालिन यूपीय सरकार पर दबाव भनाया और इसके परवणाम स्वरूप संसत की दोनों सदनों में लोकपाल और लोयक का युक्ष्ड विधयक 2013 पारित हो गया आप सोच सकते हैं अन्ना हजारे का इसमें काफी महत्पूर योगदान एक जनवरी 2014 को राष्टपती ने से अपनी सम्मत्ति दे दिया और 16 जनवरी 2014 से ये लागू हो गया है अब 2016 में इसमें कुछ संसोधन भी हुए ठीक है तो इसके द्वारे ये निर्धारित किया गया था कि विपक्ष के मानता प्राप्ट नेता के अभाव में लोक सभा में सबसे बड़े एकल विरोधी दल का नेता चैन समीति का सदस्य होगा क्या बात कही जाती है विपक्ष के मानता प्राप्ट नेता के अभाव में मान के चलो विपक्ष में कोई मानता प्राप्ट नेता अभी सभज में नहीं आ रहा है तो लोक सभा में सबसे बड़े एकल विरोधी दल का नेता चैन समीति का सदस्य होगा एक चायन समीती रहती है उसका मेंबर कौन बनेगा यहां पर ये बात निर्धारित करी जाती है इसके द्वारा 2013 के अधिरियम की धारा 44 में भी संसोधन हुआ जिसमें प्रावधान किया गया है कि सरकारी सेवा में आने के 30 दिनों के भीतर लोग सेवक को अपनी संपत्तियों और दाईत्मों के विवरण प्रस्तुत करना पड़े है आगे फिर बताया गया है कि संसोधन विधेयक के द्वारा 30 दिन की समय सीमा खतम कर दी गई अब लोग सेवक अपनी संपत्तियों और दाइत्मों के गोशना सरकार तौर निर्दारी रूप और तरीके से करेंगे है ये ट्रस्तियों और बोर्डों की सद्वाफियों को भी अपनी और पती-पत्नी की परिसंपत्तियों की गोशना करने के लिए दिये गया समय बढ़ो ऐसा कहना है ठीक है दिसमबर 2020 से लोकायुक्त की नहीं की गई है ऐसा कॉंग्रेस का कहना है इट सब्सक्राइब रिप्लाइब से इस 304 केसे पेंडिंग और इसी के चलते चलते 304 केसे पेंडिंग है तपूस्ट फॉर लोकायुक्त इन कैपिटल has been lying vacant since December 2020 and as many as 304 केसे आर पेंडिंग इन लोकायुक्त ओफिस ऐस ओब दिसमबर 31, 2021 इसा कहना दिल्ली कॉंग्रेस होन वैड नाशनले सिटिंग आर्टी आई राइट इन्फोरमेशन फ्ली रिप्लाइए एक्सेजिट बाई इट तो इनोंने आर्टी आई अप्लिकेशन लगा आया था कितनी पोस्ट खाली है लोकायुक्त में कौन-कौन से अधिकारियों की पता चला है कि डिसमबर 2020 से यह भर्ती जो है यहां पर हुई ही नहीं 304 केसे स्पेंडिंग है तो पार्टी सेट आर्टी आई रिप्लाइए आलसो स्टेट देट लोकायुक्त ओफिस रिसीव पी जो है यहां पर सिकायत है दर्ज हुई है प्रश्ट चार की रिवा खेत्रपाल वाज अपॉंटेट दर लोकायुक्त इन दोजार पंद्रा एंड हर टेन्योर एंडेट इन दोजार भी सिस्टेंड पोस्ट हैज बीन लाइंग वेकेंट एंड करॉप्शन केसिस है वीन अब विद्धा लोकायों को ऐसी यहां पर बात करी जाती है नेक्स्ट वाली जो न्यूज है वो कोई खास न्यूज तो नहीं है यहां पर जो लड़िया है वो फोटो खिचवाते हुए दिखाए दे रही है खजराहो के टेंपल में खास न्यूज तो नहीं है लेकिन अब बनाये गए थे मतलब इन मंदिरों को निर्माड दसवी सताब्दी के आसपास हुआ था इन मंदिरों के बाहरी दिवारों पर बनी कलाकरतियां इतनी फहमस हैं कि युनेस्को ने इन्हें वर्ल्ड हैरिडेस साइट में जखा दी है इन मंदिरों का निर्माड चंदेल राजाओं ने करवाया था खजुराहों के मंदिर बल्वा पत्थर से बनी है खजुराहों के मंदिरों में सबसे बड़ा और प्रसिद है कंदरिया महादियों इन सभी मंदिरों के सिख्रों को बहुत उचा बनाया गया है मंदिर की बाहरी दिवारों पर बनी मिथुन आकरत के बीच संतुलन बनाने का संदेश दिया गया है ठीक है आप सब कुछ करिए आप ऐसा समझ सकते हैं कंदरिया महादेव मंदिर के अलावा खजुराहो की प्रसित मंदिरों में हैं लच्मण मंदिर और चौसट योगनी मंदिर जहां लच्मण मंदिर भगवान विश्णु को स खजुराहो निर्ट्य समरो का आजन किया जाता है जिसमें हजारों लोग की फिर जुटती और इस महाउत्साव में पारम पर एक निर्ट्यकला को प्रसाहन दिया जाता है हिंदुस्तान का दिल कहलाता हम अध्यप्रदेश तो खजुराहो के मंदिर एक बड़े आर्थिक जो खमाई होती है उसकी बात यहां हो रही है धरोहरों की रख रखाव के लिए भारत सरकार द्वारा एडॉप्ट ए हैरिडेज स्कीम भी चलाई जा रही है इसके लावा अपनी धरोहर अपनी पहचान प्रोजक्ट के द्वारा मिनिस्ट्री ऑप टूरिजम में 14 कंपनियो को कार्परेट सोसल रिस्पोंसिबिल्टी की तहद दी गई है तो इस स्कीम में परेटन मंत्राले के अलावा आर्केलोजिकल सर्विय ऑफ इंडिया और मिनिस्टर ऑफ कल्चर का भी महतपूर योगदान है